इस फिल्म के सभी पात्रिवम घटना एकालपनिक है जिनका किसी भी व्यक्ति या वस्तु से कोई संबंद नहीं है फिल्म के निर्माता किसी भी तरीके से किसे इंसान या किसी समुदाय स्थान जाती धर्म संस्था या बेवसाय से जुड़े लोगों को बूरी तरीके से पेश करना या उनका अपमान करने का इरादा नहीं रखते हैं हम जाती वेद के सक्त खिलाफ हैं हम तंबाकू, शराब या नशीले पदार्थों के सेवन का भी समर्थन नहीं करते हैं हम जार्थमान करते हैं वाय दोडना है झाल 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 सर पता नहीं यह क्या करता रहता है जब देखो चमच घिसता रहता है अच्छा है काम में इंगेज रहता है कम से कम नॉंसेंस तो क्रेट नहीं करता है ओम त्रंबकम यजा महे सुघंदिम पुष्टी वर्धनम उर्वारुकमिव बंधनान मृत्योर मुक्षिय मामृतात हर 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 महादेव आप विराजे गंगा तट पे नजर रखे हो हर संकट पे चटधारी लटधारी हर तक बगसाद में डोले बंबं बोले बोले काशी हर हर गंगे बोले काशी भोले बड़ा दैवान है ना मिटने लकीर दे जित पे अगर आ जाए तो समंदर चीर दे जै शंकर बोलो जम कर ना दिर सिर्याग ये खोले बंबं बोले बोले काशी हर हर गंगे बोले काशी ये होली है काशी की होली जै शंकर जै धोले जै जटा धारी तूने रच्छी है ये दुनिया सारी मूत परेतन की नाचे है डोली जब खेली जाती है काशी में होली लाल गुलाल में लाल गाल पे लाली सामल डालूंगा परी है पिसकारी के सर के पानी से विगा दूंगा पांग पिऊँँगा स्थ को संग पिलाओंगा आज हू लेना चूते यो यासा रंग लगाऊंगा यह होली है काशी की होली ठोड़ी मिला के मीठे रस में दोके से भांग पिला दी मुझको मज़ा आ रहा है ये कैसी मस्ती मेला दी आया है जूम के फागुनवा भी गोए चोली मेरा बलमवा होली है जारा होली है तुरा न मानो है ये पीची होली है आया है जूम के फागुनवा भी गोए चोली तेरा बलमवा तेरा बलमवा तेरा बलमवा तेरा बलमवा तेरा बलमवा तेरा बलमवा तेरा पलमवा तेरा बलमवा तुम का काटोगे हमारा तुम और तुमारे दोस्त चूड़ी पहलो बवीना बार-बार हमें उंगली करना छोड़ोगे नहीं अगली बार बास करेंगे आएंदा किसी से पद्दमीज ही कीना तो मादेप की कसम चिंदा फूप देंगे आए मैंड़ में अपूखेंगे तो हम बिट्टा त्या होब नहीं कुछ नहीं तैंक्यू अब्रुक्ष आदमी हो बैकी थेंक्यू और यह तो बोलना चाहिए ना वेकलम नहीं वेलकम अरे जो भी होता है बोलना चाहिए था अच्छा एक बात बताओ तुम्हारे दोस्ते से अकडा रहता है क्या यह पनारस है मेडम जी यहां का कववा भी मोर होता है आगे पार चाहिए अगर पती है आधकल राजीती में करता है कि मचली के पेट में हीरा रखे स्मगली भी करता है अरे का खुसूर पुसूर कर रहा है ससूरा मैडम जी आप इसकी बातों पर ज्यादा यकीन मत कीजिएगा फिल्में देख देखके इसके दिमाग का सौर्सर केड़ हो गया इंसान हो जो मुझे बनारसी रूबरू करा सकते हो माइडम जी अभी इंटर्व्यू बिंटर्व्यू का वक्ति है उकाय की घर पे बहुत काम बहुत लेट हो रहा है फिर कभी इस अरे राम प्यारी बिना जूखे तुम मानोगी नहीं अरे यार तुम्हार पस को सब्सकाम है जाओ ना जो बैटो आए जाओ ना रंगीला बैट जो अपना मेडम जी मिलते हैं अरे यार सुबर यार पप्यार यार इंटर्व्यू लेगी आते हैं इस कि अ कि कि अ हाई काशी है अरे आप यहां है एज फटे पगड़ जारा है अए अए अरे ओ छुटका थीक से मार बास काम चोरी मत करना साले कितना मुश्किल है ना तुम्हारा काम एक इंसान को जलाना इंसान नहीं मुर्दा आत्मा के निकलने के बाद सरीर का कोई मतलब नहीं है काशी में अपने आर्टिकल में तुम्हारे बारे में लिखना चाहते हैं हमारे बारे में कि एक डोम के बारे में तुम्हारे बारे में तुम्हारे बारे में डोम तो यहां कहीं है लेकिन काशी तो से फेकी है ना अच्छ है आज आने में इतना लेट काहे होगया नहीं आज काम धेर आगया था अच्छँ आगया तु बेटा और यह मारी माहे है और रुक आगी घर की बना रिया अंब गंडा यह गंगा आगी यह बहीन है गंगा और यह देवीना मैडम है अच्छा अगबार में चापेंगी अगबार में चाहे लेंगी मैडमा अरे हम बना देया ना भाई रहने दो तुम्हारे हाथ का चाहे पीलेगा ज़िए घाट पहुच जाएगा अगर रहने दो काशी चाहे फिर कभी ठीक है मैडम वैसे काशी तुम्हारे घर वाले बहुत अच्छे है घर नहीं वाडम चीडिया घर है और चीडिया घर की बनारिया इगंगा अगर काशी क्या मैं तुम सबकी एक फोटो ले सकती हूं हाँ काहे नहीं आरे रुको भाई हमे काशी में शेला कुरता तो पहले ने दो अरे सुनो उन ने का कुर् एक भषफर्भ लेक्ता हो ना अरे तनी हम भी तो अपना बारवार जार ले ना जार लो बाल जैसे बाल जारने से सीरी देवी लगोगी नाव ज़लो अ बहुत अधरिया थो हम आखवान जैसे थोपड़ो अच्छा मैंग। तो तुम मुझे बनारस कब गुमा रही हो? जवाब करेंग। तो ठीक है, कल सुब दस बजे खाट परेंग। ओके? बाइ ए हीरो अरे धर उधर का देख रहे हो? तुम ही से कह रहे हैं? अरे हाँ भाया, आज तो सही में हीरो लग रहे हो? सच? हाँ अरे मैडम को घुमाने जा रहे हो, इसमें इतना सजने की का जरूरत है? जब बोलेगा कफन दोलेगा, तेल चुपोर दे तिल चट्टा बन जाए अरे भाई, तो इसमें इतना बढगने की का जरूरत है? जाओ जाओ, मैडम इंतजार कर रहे होगी बेटा, जाओ की अरे अखवार में का पट्वक ब्रेकिंग निश्यां का जरूरत है? आज तो पूरा ऊपर से नीचे तक चमक रहे हो बनारश की सारी बिलिया एक तरफ और तुम साले पांच फीट-8 इंच के सब बिलार एक तरफ ओर यह अच्छा काम करने निकलो तो रास्ता काटे ही देत ऐसे बात का है राज राजा आज अचना दिलीब कुमार शेक गविंदा नहीं से वन गये खाइए अरे नहीं चलना में जाना है वादो तुम नीचे टिप से गीरोंगे उतरो नहीं तरेंगे उत्रो वे मा कशम नहीं हां तो जाएंगे नहीं है यार एक पान खाया जाए फिर चला जाए तूठो पान तो लगवा यार हम तो मां कसम का लिए इसकूटर्स किसी उतरेंगे एक खुर्रा मारेंगे न सही हो जाओगे नौट इसालें लब से जाओ बंसे आओ जाओ यारो अपना जर्दा वाला किमाम वाला लगवाओ और ही हमको देते लो लगाओ एक नौरत किमामी पान समझे इलाइची मारके तुल्सी डबल जीरो तावात है रंगिला भी या अजकल बहुकाल टाइट है हमारा लाक्री लगा है चुप चाप पान लगाओ ज्यादा दरूगा ना बनो अलो भाई आन हूँ भाईण भाईट लोगायदा क्शि तु Help हम मादम काशी लुकम तुकूल एंग्याद मम आख प्लीज मुझे मादम मत कहा करो अब मैं तुम्हारी दोस्त हुना, मुझे देवीना कह सकते। ओके मादम, मदब, ओके, देवीना तो बेटर, तो कहां से शुरू करें? अनारस में हर नए काम की सुरूआत हम यह गंगागाट से करते हैं मेरी साडी खराब हो गई और तुम हस रहे हो अब मैं क्या करूँ अरे तो इसमें चिंता की का बात है सब की गंदगी गंगा मयाद हो देती है तो यह तो बस कभूतर का बीठ है सामने गंगा है, धोलीजिये सीडी समातिय भाइब, और सुरी देवीना इक चुत की रोजाना तुम हसी दे जाना मठी भर कुछ सासे पास में रख जाना बिन शर्त जो बांधे हमको वो रिष्ता तुम ले आना जिस दिन तुम कुछ खाब न भेजो नीद मेरी चिड़ जाती है जब भी तुम सासे भेजते हो उमर मेरी बढ़ जाती है तुम तक जो पहुचा दे मुझे को वो रस्ता तुम ले आना वो रिष्ता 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 तुम ठेहरा हुआ पानी तुम जो मिलो तो हल चल हूँ मेरे पाउं तरे हाँ जन्नत होगी हाथ तेरा जो सर पे हूँ तुम से जो जुदा ना करे वक्त कितनी जल्दी घुज़र जाता है ना काशी कल तक तो हम अन्जान थे और आज काशी में सिर्फ काशी अपना है क्या हो चुप क्यों हूँ नहीं कुछ ही मज़़़़ आज रात मेरे साथ दिनर करोगे हाँ है फिर फिर कभी नहीं या चलो रहने दीजेन वो घर पर मावाबा सब इंतजार कर रहोंगे फिर कभी में डिनर के लिए बुलाओंगी ही नहीं क्या है मुझे पता था कि तुम जरूर आओगे आओगे जब रुकनी का इतना ही मन था तो लंटरानी का है बतिया रहे थे ही का तुम्हारी तरह बोल्ला सीख रही हूं हाँ इतो बड़ी आए एए रहे हूंगे वाइं पियोगे एव नहीं है वो सब तो नहीं है पीए और जयादानी हो एगा नहीं ज्यादानी होगा नहीं एक थो बात बोले हाँ बोलो लड़किया दारूपी ते कुछ ठीक नहीं लगती अब क्या करूं मेरी तन्हाई का साथ ही यही तो है परिवार में कौन-कौन है कोई नहीं डाड और भाई बच्पन में ही गुजर गए एक माँ थी जो कुछ महीनों पहले चल बसे अकेली रह गई मैं अब तुम अकेली नहीं रही हमे ना दोस्त तुम्हारे जीने के लिए एक दोस्त की नहीं एक हम सफर की जरुरत होती है मेरे हम सफर बनोगी तो बोलो हम हाँ मजा करी थी पागल हम तो डरी गहते हैं अच्छा एक बात बताओ तुम कभी स्कूल नहीं गए नहीं बाबुजी के पासे पैसे नहीं थे के दो बच्चों को एक साथ पढ़ाए एक ही बढ़ सकता था अच्छा एक बच्चा को भेज़ दिये स्कूल वैसे भी हमें पुर्खों का दंदा आगे बढ़ाना था बहुत प्यार करते हो गंगा से जानबस्ती है गंगा में हमारी अरे बातों बातों तुम्हें कहीं खाना जलना जाये मैं अब्स अभी है आख काशी कौँ ने हाथ जल गया पता ने मेरा ध्यान कहा था पे ने गरम आवन के अधर हाथ गाट आप अधर अधर आख आवन वह वो रिषता तुम ले आना चोके तुमको उंगलिया मेरी कितनी खुश हो जाती है तेरी हतेली से दिल के ही देखो सुखो ये पाती है जिन से नजदे किया बढ़े वो फासला तुम ले आना वो रिषता तुम ले आना काशी अरे तुम्हारे वारे मी सोच रहे थे वैसे आज सवेरे सवेरे इधर कैसे इधर से गुजर रहीती तो सोच है मिलती चलों देख लिया लड़की से कैसा मीठा मीठा बतिया रहा है और जब हमसे बोलता है तुमा गुलता है गिर गिट कहीं का महमान के सामने कोई ऐसा बोलता है का तनी को सहूर नहीं है इनकी बातों पे ध्यान मत दीजेगा, बुड़ापे में सट्या गेगा, कोई बात नहीं, अच्छी मैं गंगा के लिए गिफ्ट लेकर आईगा, गंगा, ये गंगा, आई भाया, आई भाया, आई भाया, आई भाया, इसकी बाटी से टक्रा के, वैसे देविना इसकी का शरू अवरी मीटिंग है, मैं निकल देंगा, खीक है, पेन होगी, हाँ, ठीक से वेवार करना हम से, नहीं तो देंगे नहीं, जला देंगे वहाँ पे, का खिचते हो बबीना भाई, का तान है, एकदम तिल कद गदा जाता है, आई गजाब, सीना में जान होना चाहिए, बैटा, तो देंगे लिए, यह वाद दो है, बाई पपू, जाहे महकाल के राजा दम लगानी है, तो आजा बरना वही बैठे-बैठे पाजा, बोल, बब, बम, बब, बम, लिए, टोला, फटे मोटला, थिचर लूला, खीच, कतनों भी दम लागे खीचेगा, लेकिन बवीना इसन नाग नहीं लगा पाएगा हाँ देखा हाँ दिन बर लास्ट फुकत हो और कमावात है पांच सो रुपई हाँ अरे इसे जादा हम दस पूरिया बेच के कमा ले थे और गल्तिय से कटवा बेच दिये तो भी जादा कुल मिला के जंड बार जिंदिकी सरों के तो देखा राम प दिन रात घुमते रहता है उके साथ इसे चाहे जो भी कहले बोविना भाए तुमको मात देने में एक्सपोर्ट है साला हाहा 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 हाह इके जब हमादेव ना इके ना जीते बनी नमरते बिन पानी मर्चली जेसन छटपटाएगा ससुरां तो यह जब देखा तुमने काशी को कहीं देखा काशी को तुम रोज देखते हैं अब ही देखा है क्या अब ही तो नहीं देखें कहीं घाट वट पे होगा अरे काउब अ पहारी तुन तुमं दंगे लेगे और गने दिन इद्र गने अगर अगी दिने तंगे रखें हम नम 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 न जच्गे वा चुम्मन जाचा का चाय बनाया हूँ काशी कब से ढून रही हूँ तुम्हें और तुम यहां बैठे हो का हुआ और तुम्हेती घबराईयू भी काया हूँ कि अभी तुम्हारे घर से आ रहे हूं गंगा अभी तक कॉलेज से घर नहीं लोटी है का इतना लेट तो कभी नहीं करती है चलो काशी कुछ नहीं जाचा कहां जा रहे हो आते अभी कि असका मोबाइल भी स्विच्ट अफ आ रहा था लेकिन उसके पास तो मोबाइल फोन था ही नहीं था लेकिन माबाबा ने तुमसे यह बाद शुपाई है ईए ए अए ए अए रहा है क्रें विच्ट शुपाई भाव जी आयनिये गंगा नहीं बेटा प्सामज में नहीं आरा है काहा रहे है ए मा उच कहें नहीं ए ती का नहीं बेटा हमसे तक कुछ नहीं कहें गई है और उसके पास मुबाइल फूल हमें बता है नहीं आप लोग ने हमसे आप लोग जूड भी बोलते हैं अगर कुछ ऐसा वैसा हो गया ना तो आप लोग जिम्मेदार होंगे इसके चलो ना उसके कॉलिज में पता करते हैं चलिए तमाल है आप लोग आते हैं अभी है अग्या तो आप आप अब आप जो शंडरल हैं अवरे रुके रूखे कहाा न नातर चले जा रहे हैं गंगा को ढून रहे हैं माई साहब इकासी है, यहां हर तरफ गंगा है, अरे उग गंगा नहीं हमारी बहीं गंगा, इसी कॉलेज में पढ़ती है, वो सुबे से घर में लोटी तो, भाई साहब, कॉलेज चार बजे बंद हो चुका है, और अभी रात का दस बज रहा है, देखिए हो सकता है गंगा, गलती से आख ले रहे हैं, लेकिन किसी से कहिएगा नहीं, नहीं तो हमारा नौक नी चला जाएगा, आए अननाते हुआ, चले, आए, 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 अरे, यह लाइट कैसे जला हुआ, इसको तो हमी आप किये थे, आए तो देखते हैं, आए, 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 वाचमान तुम, राम, राम प्रफेसर सहाब, छे, मैं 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 कुछ नहीं किया, मैं कुछ नहीं जानता, जो कुछ भी किया, सब इस लड़की ने किया, गंगा, चलिए महराज निखलिए का बात है? साब हमारी बहीन कॉलेज गए थी गहर नहीं लोटी रात बहुत हो गई पता नहीं कहा रहे गई आसकर के लड़कियों के यही प्रॉबलम है गई को अपने किसी दोस्के से मजे करने साब ऐसा बोलेंगे तो ठीक नहीं होगा क्या बात है असंदर का हुआ सब देखी चरह इंका क्या बोलेएं हटो दो आटो हम देखते है का ठीक नहीं होगा वेट अर्य वेट नाम कहे है तम रहा कैसी पूरा नाम कैसी चौधरी वारेंगे सर पे भगोगे जाके घर पे भागोगे जाके घर पे बहुत ज्यादा चर्व यागी का तुमको पखलोल देखे इंस्पेक्टर मैं जोनलिस्ट और आप किसी से इस तरह बात नहीं कर सकते और ये आपकी डूटी है कि आप सिटिजन्स की हेल्प करें कि आपकी एलो एक और काबिल इन से मिलिये अरे मैडम अगर आप जनलिस्ट है तो इतनी रात व इस दोम के साथ कौन साख बार चाप रही हैं यहाँ एम अगर झाली जी पेपर और एली जी पेन लिख दिए अपनी कंप्लें तुनिये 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 मगर हिंदी जी कही है मैडम हमारी बहीन कल कॉलेज आई थी घर नहीं लोटी किस डेपार्टमेंट में है उ तो ठीक से पता नहीं क्या नाम है उनका गंगा चौदरी ओके वन मिनिट काइंडली चेक दर रिकॉर्ड गंगा चौदरी नाम की लड़की किस डेपार्टमेंट में है ओके पता नहीं आजकल की लड़कियों को क्या हो गया है देयर रेली स्पोईल्ड आर यू शूर ओके देखिए अभी हमने आपके सामने रिकॉर्ड्स चेक करवाए लेकिन गंगा चौदरी नाम की लड़की कोई भी हमारे कॉलिज में नहीं पढ़ती है वह तो इसी कॉलिज में पढ़ती है जी आप लोगों को जरूर कोई कंफ्यूजन हुआ है गंगा चौदरी तो दूर गंगा नाम की कोई भी लड़की हमारे कॉलिज में एन्रोल्ड नहीं है माइडम वो डेली घर से निकलकर कॉलेज ही आती थी यह वो घर से निकलकर कॉलेज आती थी या कहां जाती है यह सोचना आप लोगों का काम है क्या ब कैसे हो सकता है गंगा इसी कॉलेज में पड़ती है अरे कई बार तो हम खुद उसे यह चोड़के गये है कुछ तो गड़बर है मैं इसका पता लगाती हूं एक बात बताओ वो कॉलेज के लावा कहीं और भी जाती थी कुछ समझ नहीं आरा काशी कोई तो है जो हमसे खेल खेल रहा है कौन हो सकता है क्या तुम्हारी किससे पुरानी दुष्मनी है अब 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 जल्दी से मैं जोगा प्रेक हां फेका हमरी बैंट का है अब हसका रहे हुआ है का वोले म समझे नहीं तुम्हारी बहिन ए तक गंगा का यह जख्की तो तुम पहले से थे अब लगता है बखलोली का डिप्रुमा भी ले लियो ज्यादा भागवत बाचो सीधे सीधे बताओ बता तो है अमें वेट्टा लेकिन बताएंगे नहीं दुर्य उखारना है ना उखार लो काशी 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 नि करसे दो दो फ. करसे दिन! करसे दो Season 거지, करसे दो अर हो करता経नी. को plais जडाएवी ऐडिय खंच जो गणकी ख्राइव Fields को ठीफ जजनी जड़ी शान ऐड्यी हाएवी मजच जड़ी। अजड़ी युचै जड़ी। रिम्कूली के उने तुमिता आजीन को दें खाशी कर दो दो जाएगा अपनी तरीके से पता लगा लूगी कि अगर अगर मेडम मा के तुमको नहीं बचाते ना तो पगला तुमको जिन्दे अगर में जला देता है कोई आदमी से अगर सकत है पागल से नहीं इस बाद भी ठीक करतो यार सलाव कब सनक जाता है पगला समझे में नहीं आता है उदे को को ना रहे बे कहाँ पूह कि अरे मेडम मा इतर कहा आ रही है पटा ना रहे तुम्री फटती का इतनी फटती निये बे लड़की जब हमसे दूर जाती है तो नहीं फटती पर अपने आपे पास आती है तो फट जाती है बबीना मुझे तुमसे कुछ बात करने है का हमसे हां तुमसे क्या हुआ मैडम काशी से मन भर गया जबात बबीना की गली आई है पपास मत करो क्या तुमसे दो मिनिट बात हो सकती है हां चलिए कि का बात होगी यह पाला चेंच तुम साला हम लोगों को दो समस्ते नहीं हो पुता पुता मैडम हुआ बताई है हम लोगों को सारा मैटर यार देखो हम जानते हैं मुश्किल का टाइम चल रहा है पर ऐसा दिमाग खराब करने से कुछ नहीं होगा यार देखो जो बाबा लिक के भेजे है न वह होगा और कैसे हो गया हो तुम से अकेले में कुछ बात करने हैं एक मिन आते हैं यार यह बहुत ज्यादा परिसान है बहुत परि बहुत बोलने की कीमत लिए उसने सलक कौन सच बोल रहा है कौन छूट हमें समझ भी नहीं आ रहा है काशी में गंगा के कॉलेज के थी उसकी दोस है शृति वो गंगा के बारे में कुछ जानती है कल सुबह ही हमें उसे मिलने जाना है हमें आप पहुंच के हैं कौन सा कमरा है छे यह हां आईए हमने आप दोनों को कॉलेज में देखा था बस तबसे ही आपसे बात करने की कोशिश कर रहे हैं हम आप मेरी बहिन कंगा के दोस्त है ना जी कंगा हमारी साथ ही क्लास में है देखा हम कहते थे ना गंगा उसी कॉलेज में पड़ती है कहां गई है गंगा वो तो हमें नहीं मालूम अस इतना जानते हैं कि वो कुछ तुनों से बहुत अपसेट है अपसेट क्यों हमारी क्लास में एक लड़का है अब मन्यूं आजा तुझे पे मैं रख दूँ चांद को इस तरह पालूं तिरे आसुमान को बाद लों समय बनके हर जगा तुझसे ही मुल के बेता हाशा बेता हाशा तुझको ही चाहूं मैं पहल से थोड़ा ज्यादा तुझको ही चाहूं मैं तुम हसो तो जान मुझे को क्यों खुशी मिलती है तुम जो रूठो यारा मेरी आँखे भी रोती है धूप साँ कभी बनके आमिनो मेरी सभास बेता हाशा बेता हाशा तुझको ही चाहूं मैं बेता हाशा बेता हाशा तुझको ही चाहूं मैं पहल से थोड़ा ज्यादा तुझको ही चाहूं मैं कौन है वो लड़की जी गंगा अगले साले इलक्षन में खड़े हो रहे हैं तुझका से मेरे तो अच्छा नहीं होगा ने तुम्हारे दिये और ना उस गंगा के लिए पर पापा एक बार बल्वन्त अंकल के मना करने के बावजूत भी कांका और अभी मन्यों मिलते रहें हां अरे क्या कर रहे हो अभी हार्ट फेल हो जाता है अरे चिंटा का है करती हो अपने जीती जी मरने थोड़ी न देंगे दूंको अच्छा चलो फटा-फटा हमारे साथ कहीं घूम क्या आते हैं अरे नहीं अभी क्लास है हमारा तो फिर चलो सर्मा सर के पास से नोट स्प्रिंट आउप लेकर आते हैं अब हट अरे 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 ओ प्लास कुन जाएगा अगर लेट हुआ तो तो चली जाना कभी दाफोडल रेस्ट्राउन में तो कभी किसी दोस्त के कमरे में और कभी-कभी तो अंकल के ही फार्म हाउज में लेकिन लेकिन एक दिन का हो एक दिन बोलो शृती क्यों नहीं पी रही हो चाई क्यों नहीं पी रही हो शृती बहुत बड़ा गड़बड हो गया है गड़बड क्या हो गगा गंगा वह हम हम प्रिगनेंट हो गया है वाट ? और यूश्योर हाँ हमने कई बार चेक किया रिजल्ट हर बार एक ही आया कि संभालो अपने आपको काशी इतना कुछ हो रहा था हम ना जाने कौन सी नीम में सो रहे थे कि जान समार देंगे उस रॉंडे को फिर क्या हुआ हमें कुछ नहीं मालूम हम उसके बाद से गंगा से नहीं मिले हैं देविना जी बहुत देरोरी अब हमें जाना होगा ओके थैंक्स अगर कोई ज़रूत होगी तो आल गेट इंटाच मुद्धियो कि मादेव की कसा अगर ग कि पुराइश रश्टारी आपहारी नखमम घंगे का बात है गेटवा तूर देगा का यहां काम करते हूं ना घर के दमाज जो है सौक से बर्दी पहिनके रखे हैं घर पर कोई नहीं है क्या है न सब कोई है सब लुका छीपी का खेल खेल रहे हैं इसलिए तला लगा के गर पर कोई नहीं है सब बाहर गए कहां बड़े आदमी के बड़े चोचले मैडम हम गरीब आदमी को का पता कब गये एक हपता हो गया कि अग्या कि अग्या कि अग्या कि कि अग्या कि अग्या कि अग्या कि काशी तुम थीक तो हां यह अग्या थाने बाग एसलिए बता नहीं कौन दे जरूर वो बल्वन काभी हों के एक बार हाथ तो आने दो तुपड़ा तुपड़ा कर देंगे सालोगा कुछ पता चला बेठा पता नहीं कहां चली गई हमारी बच्ची रो मत गंगा सग्रों से होजल हो जाएगी लेकिन कासी से नहीं हम खोज लाएंगे उसे रास्ते हर कदम चलते ही रहे राहों में दर्द सौ मिलते ही रहे रास्ते हर कदम चलते ही रहे राहों में दर्द सौ मिलते ही रहे धुंदली धुंदली राहे हैं धुंदली हर मन्जिल तुझे ढूंद रहा दिल तुझे ढूंद रहा दिल तुझे ढूंद रहा दिल तुझे ढूंद रहा दिल तुझे ढूंड रहा दिल तुझे ढूंड रहा दिल तुझे ढूंड रहा दिल तुझे ढूंड रहा दिल सुक्रिया कल रात तुम्हारी जाने के बाद मेरी शुदी से बात हुई थी उसने तुम्हें गुस्य में देखकर कई बाते चुपा ली थी कैसी बात काशी दरसल अभीमन्यू की पिता पलवन कभी इस रिष्टे को नहीं स्विकारते इसलिए उन दोनोंने कोट मारिष करने का फैसला किया था साधी का फैसला मैं अफिस की किसी काम से लखना हुजा रहे हैं देरा तक ही लोटूंगी तुम कोट जाओ और पता करो अगर ऐसा हुआ तो शायद हमें गंगा तक पहुंचनी में असानी होगी ठीक है सर्क जानकारी चाहिए था साधी के बारे में साधी के बारे में कुछ जानकारी चाहिए था तुम्हारी अमर तो ज्यादा लगती लड़की को उमर कितनी है जी वी्स साल हमरी बाईण है गंगा पता करना था कई जि उसे साधी तो निकर लिये हैं हुर गायब है तो हम करें हमने गायब किया है कॉंफेडेंशाल में स्वांबशान निकलो जाओ इखिये हमारी वहीं गायब है उसके लिए जान दे भी सकते तो किसी की जान ले भी सकते सीधे सीधे बताते हो के बखेडा खड़ा करें मिया अरे नहीं बताते निकलो नाम क्या बता है गंगा चौधरी यह रहा गंगा चौधरी पांस दिन पहले वो लोग साधी के अर्जी देने आये थे लेकिन साधी भी नहीं हुई है कर देखो भाईया अरे भाईया दुबारा आगए कहां जा रहे हो मालिक से मिलने जा रहे है देखो भाईया कुशे सा गर्म मत कर देदा नहीं तो में नोकिल चल जाएगी कौन है यह साभी पागल है कहता है आप से मिलना है साथ आपका बेटा हमरी भाहिन साथे बढ़ते हैं कि दोनों एक दूसरे को प्यार भी करते हैं क्या नाम है तुमारा कासी देख वह काशी कि मेरे बेटे की रगव में गंगा का पाणी नहीं मेरा खून दोड़ता है कि मेरा वो एक दों की बहन से ब्यान नहीं कर सकता दों इनसान नहीं होतेगा जब तक हम पांच रखनी नहीं देगे ना तब तक आप जैसे को ना स्वर्व नजीब होगा न नरक बड़ी सुवान चलती है तुम्हारी है देखे साब हम आपसे यहां बहस का निनी है हमरी वहिन कुछ दिनों से घर नहीं लोटी उसने अभी मन्यू के साथ जाकर कोरट में साधी की अर्जी भी दिया अभी मन्यू को जरूर पता होगा कि गं तुम्हारी सारी चाले सुमल्यादी है तेरी बहन गए होगी अपने याड बोस्तों के साथ मजे करने और इसका ठीक है हमारे बेटे के साथ भोड़ा है अगर गंगा का बाल भी बाका हुआ ना तो दोनों बाप बेटे का अंतिम संस्कार अपने हाथों से करेंगे एचाल हग् i इतना भी धील मत छोड़, कि मैं पूरी की पूरी बिगड़ जाओ, तु आख सेखता रह जाए, मैं किसी और के साथ उड़ जाओ, सही है ना, बोलना रात नशीली, बात नशीली, आज तेरे साथ दो चार कश लेली रात नशीली, बात नशीली, आज तेरे साथ दो चार कश लेली उड़ी उड़ी फीरती है वेदी कलब में, फ्लोर उपे गिरती है आके मेरे रब में मैं हुपतंग, तु है माझा, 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 माझा Oh yes, she's tripped out! दमले के इष्क दे गूदे राजा, दमले के इष्क दे गूदे राजा दम दम आर बेती नशे कामा साले दुनिया की तिकरो तुदुए में उडा ते पूरे में स्कुल से सम्-कम और बिजी मेंजे का मताले तुनिया की दिशी उस्टूरे में उखाते I know गलत है नशा लेकिन चड़ने दे थोड़ा में बिगडी थोड़ा और बिगडने दे बाहों में लेलेके अकड मेरी जाड़ दी खुद तो बिगडी की मेरी दी आदत भिगाड़ दी तु है पतंग में हूँ माझा माझा, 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 माझा गमले के इश्क दा भूधे राजा गमले के इश्क दा भूधे राजा दों-डों और बेटी नशे का मताले तुम्या की से पर तो ये में उन्हाब लूप लूब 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 कर लो मैं आंका जोड़ यहां मुपक्त जा लुड़े आ अब अच्छी वेह लुकिब अफिराए क्रेंड अभी मन्यू आप अभी मन्यू पंदे वो ढ़े जान रूचेंट इस होटेल में रुके हुए हैं मैं आपने कुस्टोमर्स की इन्फॉमेशने से लीक नहीं कर सकता देखे मैं एक जर्नलिस्ट हूँ और अभी मन्यू हमारा दोस्त है कल असका बिर्थडे है और हम सुर्प्राइज देने आए हैं वह सुर्प्राइज यहाँ मैं मैं अगर एसी बात है तो लेट मी चेक थे रेक्ट्स अभी मन्यू पंडे? येस मैं वो यही थेहरे है रूम नंबल 605 और उनके साद एक मैडम भी है चना तवी गलत जलंत्रमाव पावितस्तले जी गंगा का है कौन गंगा? अगहाई अगौन हो भाई वहीच है टूम्सेंज क को इसे गंगा ये शहरे हम किसी गंगा को नहीं जांते आप़ गंगा कया अभिंगा रहरे हम नहीं जांते किसी गंगा को क्या वहीत रहाई ये झाप दोह कर का देंट है 1 Cent खार्षिकरत्या्य। म्रमारपावितस्थने म्रिये। खार्षि! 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 भॉल हमाई महीं गड़े पाई! हम नहीं जात्या भाई! जिन्दगी और मौत के खेल से हमको धरने ही लगता है फैसला तुमको करना है जिन्दगी चुनो या मौत और हम सच कह रहे हैं हम किसी गंगा को नहीं जाते हैं एक, काशी दे, दो, नहीं जाते, काशी, जोड़ देजिए जिन्दगी आपनना जाते हैं रानंदो, आस्पिटल के सामने कड़े हो के फूफू कर रहा है? पीवी बीमार है अंधर है क्या हुआ भावी बीमारी? वही औरतों वाली बीमारी औरतों वाली बीमारी खरचा इतना होगी सिगरेट कितने की है? 10 रुपे की? 10 रुपे की? और जेब में किती पड़ी? को और है? मरने के लिए तेरे पास पैसे हैं लेकिन बीवी को मौत से बचाने के लिए पैसे नहीं है क्या बख रहे? यह देख रहे मौत लिखी इस पे मौत और यह सानिटी पैट पे जिंदगी है हसमत दो सिगरेट के पैसे से भावी को ऐसी खतरनाक बिमारी जो महावरी के वक गंदा कपड़ा इस्तमाल करने से हो सकती है उससे बचा सकता है और सिगरेट ना पीने से अपने आपको भी खतरनाक बिमारी से बचा सकता है यानि कि मौत के पैसे से दो जिन्दगी खरीच सकता है तू एक अपनी और एक अपनी बीवी की सोच अभास हीरोगीरी यह पीने में नहीं है यह देने में काशी मसुरी पुलिस हमारे पीछे ही आ रही होगी जानते हैं पर उमको किसी का डर नी हम जो किये है सही किये अस बनारस पहुच कर माँ बापा को सम बता दे वाकी जो मारदेव की मर्जी होगी स्वीका रहे होगी हलो जी जी इंस्पेक्टर कही है जी, जी ठीक है कौन था? वो बारनसी पुलिस का फोन था लगता है उन्हीं गंगा के बारे में कुछ पता चलाए मिलनी बुलाए है प्रवा प्रषि बुलाए है जय जय भागिरति नंत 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 जय जय क्वोर चंद नननागा फिकुत बंधिनी जय अंत हमगे हूं इसका चेहरा तो पहचानने में ही लशी, यह तो वाई ड्रस है जो मैंने गंगा को किफ की थी बैनोगी, हाँ, ठीक से वेवार दरनाम से, नहीं तू देंगे नहीं, जला देंगे वापे कभी नहीं तूटेगा, यादों का का फिरा जिन्दगी छोड़ दी तूने किस राह में क्या से क्या हो गए हम तेरी चाह में जीना है मुशकिल, तुझे ढूंड रहा दिल तुझे ढूंडे रहा दिल तुझे ढूंडे रहा दिल तुझे ढूंडे रहा दिल दो किनारों से हम थे मिल के भी ना मिले दर्मिया थे दिलों के मीलों के फासले तूटकर रह गए हम चार दीवारों में दफन है जिन्दगी जैसे मजारों में कुछ नहीं हासिल तुझे ढूंड रहा दिल तुझे ढूंड रहा दिल तुझे ढूंड रहा दिल तुझे ढूंड रहा दिल का है मारा अभिमन्यू पांड देखो अभे का है मारा अभिमन्यू को अमरी बहीन के साथ ब्यार का नाटक किया थोका दिया उसे और सायद उसकी जान भी ले लिए कौन सबूत है तुम्हें पास अभे मौसम बिवाग में काम करता है का भे Corinth हाँ झाठगी टकर में किसी और कुछ भी कर देगा अपनी वहीन के लिए हम कुछ भी कर देगे अपनी बहीन के लिए रिएर्ट भी टैट करना जानते हैं अब जिद्दगी भर सड़ेगा जेल में ससुरे हैं दिवान जी इसका बयान लिख लीजिएगा ज्यादा चू चपड करेना तो मार के तश्रीफ लाल कर दीजिएगा कि दीजिए कि जिसके लिए इतना कुछ किया अब वही नहीं रही और अभी पुलिस कोट के चहरी का चक्कर काहे का चक्कर कि रहने तो आवे यहां कि गंगा तो चलिये गई कि गुड़ा बुड़ी अपनी जिन्दगी जी चुक है तुम किसी और से ब्या कर लेना अब हमारी जिन्दगी का कोई मतलब ने रहे मतलब है काशी लगता है हमसे कोई भूल हुई है भूल कैसी गूल एक बात सोचो काशी जब अभीमन्यू कई दिनों से मसूरी में था तो गंगा की लाश यहां बानारिस में कैसे मिली यहीं मतलब क्या है मतलब साफ है काशी गंगा का कातल कोई और है और वो इसी शहर में मौझूद है पर कौन? मैंने इपने बनारिस प्योरो के क्राइम रपोर्टर को सब कुछ पता करने को कहा है जो भी वो मैडम जी हम उसको छोड़ेंगे नहीं, आप बस पता लगाईए ध्यान रखो काशी, अगर तुम जेल गए तो हम गंगा को इंसाफ नहीं दिला पाएंगे इसलिए किसी भी हाल में अपना जुर्म कबूल मत करना लेकिन हम तो बोल चुके हैं कि हम ही भार है मना कर देना, पुलिस के आगे देया गया बयान कोट नहीं मानती मैडम, बहुत टाइम हो गया, चलिए निकलिए बलवान पाण नहीं, हम अपने कमीटमेंट से कभी पीछे नहीं अड़ते आप अपने कमीटमेंट पर जवे रहिए, पैसा टाइम टू टाइम मिलते रहेगा, बाकी तमार सा देखिए काशे को फांसी होनी चाहिए, मू मांगे कीमत मिलेगी अरे हो जाएगी फांसी, पहले बनारस कोट में केस तो शिफ्ट होने दीजिए बैठिए चलिए कारेवाई शुरू कीजिए, प्रोसीड ये राणर, शामने खड़ा ये मुल्डिम, एक ख़तरनाक और बहची बट्यारा है बट्यारा? हाँ, बट्यारा, बट्यारा विश्रा जी, आप तो इस शहर के नामी वकील साहब है ठैंक्यू सेर ठैंक्यू को छोड़िए, जो कह रहे हैं वो सुनिए कम से कम अधालत में तो पान ना ख़ाइए, हम भी पान खाते हैं और किसी दिन ऐसा नहों कि हम भी पान खा के जज्जमंट सुनाएं और नतीजा कुछ का कुछ हो जाए माफ कीज़ेगा ये और अनर, माफ कीज़ेगा है चिंता मत कीज़े पान्ड़ी जी माफ कीजिए को हुज़ूर हम है आदत से मजबूर सुधर जाइए शुरू कीजिए Your Honor मुल्ज़े में खतरनाक और बहशी हत्यारा है इसने बिना किसी वज़ा के दिन दहाडे मेरे मौकिल के बेटे की हत्या कर दी और इस हत्या में इनका साथ दिया इस महतरमाने मिस देविना खन्ना हुज़ूर यह आरोप सरासर गलत और फेपुनिया दिया दरस अलिया मामला हत्या का है ही नहीं अभिमन्य की मौत केवल एक हाथसे में हुई है काशी केवल गंगा की पुछताच करने वहां गया था लेकिन चोर की दाड़ी में तिनका अभिमन्यू का सच सब के सामने ना आ जाया इसलिए वो उस ढरस चच से कुद गया हाहा जज साब सच क्या है अभी सब के सामने आ जाएगा ये रॉनल्ड अगर आपकी आग्या हो तो मैं मुल्जम से कुछ प्रश्ण पूछना चाहता हूं इजाजत है काशी जी एक थब बात बताईए आपकी बेहन गंगा किसी के साथ बाहर चली गई थी उसी को तो ढूंडने गए थे हम और वो नहीं मिली और आपने मन्यू का कतल कर लिया अब्जेक्शन सर ये अपनी मनगण बाते मेरे मोकिल पर थोप रहें अब्जेक्शन ओवर रूल सेना साब उन्हें अपनी बातों खतम करने दीजे शुक्रिया जाज साहब काशी एक थो बात और बताओ आप अब मन्यू के घर गए थे जी गए थे आपने उनके पिता को धमकी थी थी पूरा पश्रिम का देख रहे हो उत्तर दो यूर ओनर अब मैं मन्यू के पिता जी श्री बलवंत पांडे जी को कड़ घरे में बुलाना जाता हूं इजाज़त है कि अ कि बलवंत पांडे जी क्या काशी आपके घर आया था जे लीक लिखागा एज़र आया था उसने क्या कहा था अपसे इसने हमें धंकी दी थी कि अगर गंगा नहीं मिली तो यह हमें और हमारे अभिमन्यू को जान से मार देगा हभ दूलिया योर ऑणर हम उखधया अगर नहीं मिली तो यह इनने और अभिमंल्यू को जान से मार देगा और इसे गंगा नहीं मिली और इसना माननियू का कट्ल कर दिया हुसे मार डाला उसका खून कर दिया उसके हाद्या कर दी सर पल्वन जी से मैं कुछ प्रश्ण पुछना चाहता हूं इजाज़त है थांक यू चांदा यह तुम्हारे बेटे को नहीं छोड़ता है लेकिन उससे पहले ही तुम्हारा बेटा मर रहा है गंगा के साथ जो घिनोना करम किया है ना तुम्हारे बेटे नहीं उसके लिए तो उसे सजाय मौत ही मिलने चाहिए थी आप नरेकर बात करो वकील मेरी आपकात निकल जर अगर सच का पता नहीं चला न तो तुम्हारे साथ सातु मुखा धुरे सांदन को करदेंगे हम किन अगान्वा सम शाम वक्राइब्ल्वन्द मिस्टर सें इस मतुगा से इस कंटेंप्ट ऑफ और है ये कि टोढकर में एक बार फिर से कई है न कि आतु है कि सौरी ज़ज साहब मैंने अजीज भार्षा का प्रयोग की अकोड के सामने इसके लिए एक्षमा चाहता हूं लेकिन मैं यही प्रू करना चाहता था कि मेरे कुछ कटू शब्दों से पलवन पांडे जैसा लब्द प्रतिश्टित व्यक्ति भी अपना आपा खो बैठता है और मुझे जान से मार डालने की धमकी दे देता है तो ज़ज साहब अपनी बहन के खो जाने पर आक्रोशित होकर अनपड काशी यदि कोई धमकी देता है तो मुझे नहीं लगता कि हमें उसे सीरियसली लेना चाहिए ज़ज साहब मैं कुछ गवाह पेश करने की इजाज़त चाहता हूं इजाज़त है काशी ने खुद कबूला था जनाब कि अभिमन्यू का कतल उसी ने किया है अब्जेक करती है ज़ज साहब वही कानून की कलम काशी को फांसी के फंदे तक पहुंचाएगी ज़ज साहब मैं कुछ और गवाह पेश करने की आग्या चाहता हूं सार 26 ओक्टोबर को यह हमारे होटल आए थे और इनके साथ यह मैडम भी थी कितने दर रुके थे सर यही कुछ एक घंडा और उसी बीच अभिमन्यू सर का मर्डर हुआ और उसे मारा था यह मैडम उसे लगातार रोकने की कोशिश कर रही थी लेकिन साब यह रुका नहीं है तब भी यह 605 नंबर रूम वाले सर को छाट से फेक दिया मैं मेरे ही आकों के सापने पहले दो इसने कमरे में और आप इमन्यू को बहुत मारा फिर यह बार बार चिला रहा था गंगा का है मेरी बेहन का है पर सर अबंधिमन्यू सच में गंगा को नहीं जानता था वो इंकार करता रहा उन्हें उसे भगाते हुए छट पर ले गया और अभिमन्यू को छट से भेग दिया मैंने और देविना ने इसे रोखने की बहुत कोशिश की लेकिन यह नहीं रुखा मनिंदर बाबू एक ठोबाद बताईए यह काशी जब ओपर गया तब आप कहा थे रिसेप्शन पर रिसेप्शन पर काशी और अभिमन्यू के बिच जब जगडा हो रहा था तब आप कहा थे सर रिसेप्शन पर रिसेप्शन पर और इनके कहने के अनुसार काशी ने जब छट से अभिमन्यू को भेगा तब आप कहा थे सर रिसेप्शन पर रिसेप्शन पर अपने आपको क्या माभारत का संजय बांते कि दिव्यत चट से अभी मन्यों को फैंकते हुए देखा था शाब इसके तो सिर्पे खून सवर था इसके पागल पंती देखके मैं डर गया डर के सर भाग गया तहीं हम को ही ना मार दे और ये मैडम ये मैडम इसके पिछे भागते हुए रोकने की कोशिश कर रही थी आपने काशी को पहली बार कब देखा थी जब ये पहली बार मेरे और अभिमन्यू के कमरे में आया अच्छा उस वक्त आप क्या कर रही थी मैं नहा रही थी अच्छा और अभिमन्यू क्या कर रहा था वो भी नहा रहा था वो भी नहा रहा था आपके होटल के कमरे में क्या द एक एक बातरूम में आप दोनों एक साथ ना रहे थे अच्छा है पाने बचाओ यह रहा है यह हमारे काविल दोस्त कैसा प्रशन पूछ रहे हैं यहां कोई सरकार की योजना की सिपारिश का मुकतमा चल रहा है मिश्राजी मिश्राजी ऐसा प्रशन करके कोट को शर्मिंदा क स्कार कर रहे हैं और 오빠 पूरी महिला समाज का आफ मात कर रहे हैं जैज बनने की कोशिश ना किजिये हमहला यहांड पर मिस्टा सिना प्लीज कन्टेनीक तो जाहिर है कि आपने काशी को बातरूम से तो नहीं देखा होगा वह जब आ वाटरूम से बाहर आएक होंगी तब तो क्या आप सिर्फ टावल पहन के छट पे गए थी जी नहीं तो चट पर जब गए तब आपने क्या पहना गुटर्टा तो कुर्ता नीचे क्या पहना था यह कैसा सवाल पूछ रहे हैं यह और हमारे कावी दोड अरे बहुत सिना रही कैसा सवाल है सर इसका इस के साथ संबन लंद प्लीस प्लीस विए में टूमिकिट सर्फ सथी चलिए पोछिए क्या पहना था कूरते के नीचे आपने क्या पहना था चूरी दार पाज़ि triggered दो या यानि आप बाथरूम से बहार आएं तावल में तावल उतारा उसके बाद कूर्ता पहना फिर पाइजमा पहना इतनी देर तक जद साब इतनी देर तक काशी आपका छट पर इंतजार करता रहा कि आप वहां आएं और अभिमन्यू को धक्यलते हुए उससे देखें और फिर न साइलेंस इन देखें और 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 सर नेरे मित्र बे सहर पहर के गवाल आकर कोर्ट का वक्त जाया कर रहे हैं और इसलिए मैं यह कहना चाहता हूं कि काशी पर लगाएगे सारे के सारे इल्जाम बे बुनियाद और जूते हैं पिश्रा जी आप कुछ कहना चाहेंगे अब मैं होटल हाइलेंड का सिस्यू टीवी फूटेज दिखाना चाहता हूं आपको चलिए देखते हैं इस सीची टीवी फूटेज से तो सावित हो गया कि काशी अभी मन्नु को दवडाता हुआ मारता हुआ छट पर ले गया और उसे छट से फेक कर उसकी हत्या कर दी ओए सर यह सच है कि इस पूटेज में काशी और देवी ना दिख रहे यह सच है लेकिन यह मामला हत्या का यह मामला काशी और देवी ना के मुँ द्खाई की रसम की फूटेज का नहीं साइलेंस प्लीज और सर इस पुटेज में कहीं पर भी ये दिखाईने दे रहा है कि काशी ने छत से अभी मन्यू को धकेल के फेंग दिया है देखिए कोट को खुल के बताईए क्या कहना चाहते हैं आप सर उस समय छत पर देविना प्रिया और काशी ये तीनों मौजुद तो मेरे ये मित्र दावे के साथ ये कैसे कह सकते हैं कि अभी मन्यू के हत्या काशी ने किया है और दूसरी बात जासा इस CCTV पुटेज में ये जरूर दिखा कि काशी अभी मन्यू का पीछा कर रहा है लेकिन इस पुटेज में ये कहीं पर नहीं दिखा कि काशी छत से अभी मन्य को धकेल रहा है उसका मरिडर कर रहा है केवल शक की बिना पर सब लोग काशी को कातिल गोजित कर रहे हैं सर ये बात सच है कि अभी मन्यू की मौत हुई है लेकिन बाकि सब जूटे गोट की आगे की कारवाई दो दिन बाद की जाएगी अब के लिए कि अभी तो खेल शुरू हुआ है अब कोट कर रहे है अभी तो खेल शुरू हुआ है आप काहे घबरा रहे है अरे गोट क्राफ्ट नाम की कौनो चीज होती है खून का बदला खून मुझे काशिय को भंदे पल्डे टकते देख रहे हैं बलवन पांडे जी पैसा में बहुत ताकत होता है इतना पैसा लोटाना चाहो लोटाओ इतना पैसा बहाना है बहाओ करें बहुत सको बहसे की ताकते काओ कर दो कर दो कि पिछले दो दिनों से मैं काशिक बारे में जानने की कोशिश कर रहा हूं और जो फैक्ट्स हमने सुमूल किये हैं उसे सुनकर यादालत धंग रह जाएगी जज सहब दरसल काशी के टोले महले के लोग इसके रोसी पडोसी सबसे पता चला कि जिस गंगा के कारणी दरदर भटक रहा है जिस गंगा की होजा से इसने अब मन्यू का खोन किया दरसल वो गंगा है ही नहीं और ओडर शांती शांती क्या बोल रहे है मिश्रा जी यूर और दरसल काशी के साथ कोई लड़की रहती ही नहीं थी कार्शी की गंगा नाम की कोई बहन थी नहीं अब्जेक्शन मैं लॉर्ट मेरे होशियार वकिल दोस्त इस केस को किसी और दिशा में भटकाने की कोशिश कर रहे हैं जज साहब अगर आपकी इजाजत हो तो मैं इस बात को साबित करने के लिए कि अपने गवाह पेश करना चाहता हूं कि सर पागल है ससुरा अरे हवाम बती आता रहता है एक पर हमको दौड़ा दौड़ा मारने लगा कि हमने इसकी भाइन को क्यों छेड़ा अरे भाया जब इसकी कोई बहन है नहीं तो छेड़ेंगा हवा को कोल मिला के समझ लीजिए ह ख़जूर यहां के भीशन पघला गया है दिन भर अपर बरहाता रहता है ऐसा लगता है जिस्सें किसी कもし बात कर रहा है लेकिन पड़िल अपड्यम सबकुर्स्यक् região कोरे सोह होता नहीं है जो अTCि का लकील साहप के पगला गया है कि हमको दो लगता मैं यह भूध उदके च इस्ट्रूडेंट जरूर था सर ये सारे गवाब बीच चुके हैं ये सारी मनगडन कहानिया है मैं भी कुछ गवाब पेश करना चाहता हूँ हाँ इजाज़त है जैसाइब बक्वास कर रहे हैं सबके सब आरे हम खुदे गंगा से राकी बनवाए हैं हर साल और यह वकील साब पठ्टी पढ़ाया है सबको अरे यह सब तो पांच रुपर गांजा पर जुट बोल देते हैं सब जट साहब हम सब की लाडली थी गंगा इस सबका सब जुट्टा है और यह दून चुट्टा सब मुना और बविनवा एक नंबर का जुट्टा है साहब सब कई बार हम खुद गंगा पॉलेज छोड़ कर आये थे और इस साला सब इस साला सब पैसा खाती रपना अवकार दिखा रहा है सब गंगा हमारी साथी क्लास मे बस जिस दिन उसने हमें यह बात बताई उसके बात से हमसे वो नहीं मिली है समय मिली हूं गंगा से इसलिए इस बात को कोई नहीं कह सकता कि गंगा एक्जिस्ट ही नहीं करती और सोचने वाली बात यह है कि अगर वो एक्जिस्ट ही नहीं करती तो गंगा की जो बॉड़ी पुलिस को मिली थी वो किसकी थी तालेंस इसलिए सर आपसे रिक्वेस्ट है कि अभीमन्यू के मरडर केस को किसी और दिशा में भटक ने ना दिया जाए यह रहा है अदालत कहीं नहीं भटक रही बल्कि एक संकी क्रिमिनल की सच्चाई अदालत के सामने आ रही पर मिश्रा ज इसी बात को जानने के लिए हम इंस्पेक्टर घंशाम को कट घरे में बुलाना चाहेंगे इंस्पेक्टर घंशाम आपको कैसे पता चला कि ए डेड़ बोडी गंगा की है काशी और देविना ने इसको पहचाना था कैसे दरसल उसका चेहरा बुरी तरह से जला हुआ था पर अगर उसके ऊपर जो कपड़े थे उसी से इन दोनों ने पहचाना जैज साहब इस बात पर गौर कीजिए आप जा सकते जी यह रॉनल्ड अब मैं देविना जी से कुछ प्रश्न पुछन चाहूंगा अगर आप इजाज़त देल दो इजाज़त है देविना जी आपने गं गंगा ने पहना था वो मैंने उसे गिफ्ट किया था ओ जो ड्रेस गंगा ने पहना था उसे आपने गिफ्ट किया था जज़सा मेरे पास भी गिफ्ट है एक मीनट मेरे पास भी गिफ्ट है यह किया यह यह वही ड्रेस है जो आपने गंगा को गिफ्ट किया था जी जी यह और उनर इस तरह के ड्रेस वी मार्ट में चाड़े 500 रुपए में मिलते हैं और शिर्फ बनारस में ही इसके 200 पीस बिक चुके हैं देवीना जी आप दावे के साथ कैसे कह सकती है कि डेट बडी ने जो कपड़े पहने थे वह आपके गिफ्ट किये हुए कपड़े थे तुक्का जनाब तुक्का देवीना जी का तुक्का लेकिन कानून तुक्कों से नहीं चलता जनाब कानून सबूतों से चलता है लेकिन मुझे यकीन है कि वो लाश गंगा की ही थी कपड़े तो एक जैसे कई बन सकते हैं लेकिन इंसान की शरीर की बनावट तो एक नहीं हो सक सकती हैं समय गंगा से कई बार मिल चुकी हूं और उसे पहचाने में मैं कभी धोखा नहीं खा सकती हाँ जजसाब अब मैं चाहूंगा की गंगा खुद इस कोट में आये और खुद दूद का दूद और पानी का पानी करें क्या क्या है साइलेंस साइलेंस इन दा कोट क्या हो गया क्या क्या बोल रहा है आप मिश्टर जी मैं ठीक बोल रहा हूं जजसाब मेरे तीन गिनने पर गंगा उस दर्वाजे से इस अधालत में दाखिल होगी एक दो आपका जादू पेलों गया मिश्टर जी कहा गई गंगा है यह और मैं यहीं तो चाहता था कि मेरा जादू फेल हो जाए आपने देखा नहीं कि आप काशी देवीना और यह दालत में मौझूद सारे लोग उस दर्वाजे की तरफ देख रहे थे कि गंगा अभी आएगी अरे तो आपने कहा था उदर से आएगी मैंने कहा था लेकिन गंगा आई नहीं क्योंकि यहां हम सब को यकीन नहीं है कि वो जो ड्रेट बॉडी थी वो गंगा की थी तब ही हम सब उस दर्वाजे की तरफ देख रहे थे कि गंगा वहां से आजाए नहीं तक कि काशी और देवीना भी योर अउनर समझने की बात यह है कि जब गंगा है ही नहीं गंगा का कोई अस्तित्व ही नहीं है तो गंगा की बॉडी कहां से आएगी बहुत हो गया अब इस भागलपन से मुक्ती दिलवाईए और फटा फट सजा सुनाइए काशी को और केश को खतम कीजिए आप हमें ना सिखाईए अब तक की कारवाई से कोट किसी भी नतीजे पे नहीं पहुंच सकी इसलिए अगली तारीख पे काशी के माता पिता को कोट में पेश किया जाए ताकि सच्चाई की तह तक पहुंचा जा सकती तब के लिए कि कोटी जर्ण काशी वो तुम्हारे दिमाग से खेल रहे हैं तुम्हें कड़ी से कड़ी सजा देलाना चाते हैं वो जाये जो करें लेकिन हमें बस गंगा के कातिल का पता करके बताई और तब ही हदकडी जेल की चार दिवारी और हमें रोक नहीं पाएंगे है लेकिन काशी तुम्हें अपने ज़स्वात पर कावो रखना होगा है कि अधिना साथ पिछली सुन्वाई में कोट ने आदेश दिया था कि काशी के माता-पिता को कोट में बुलाया जाए आये वो सर्वो आते ही होंगे कि कितना लीट अ कि और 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 साइलेंस प्लीज यह क्या हो रहा है हमारी कोट में कोई हमें बताएगा अर्जैसाइब कासि के घर से भी घर पे न चाचांना चाची और मिल ही नहीं रहे हैं पता नहीं कहां गये यह काशी के माबाप को गायब करवाने की साजिश रची गई है और मुझे पुरा विश्वास है कि साजिश के रची इता भलवन पांडे है और इसलिए मेरी कोड से दर्खवास है कि बलवन पांडे को एरेस्ट किया जाए मिश्रा जी आएम एक्ष्ट्रिम्ली सॉरी सर घर पे काशी के माबाप नहीं है पता नहीं कहीं चले गए है यह और यह बात थोड़ी आपत्ती जनक है साहे अगर हमने माबाप को कुछ हुआ ना तो मादें की कसम ऐसा दांडों मचाएंगे पुरे काशी को मसान बना देंगे काशी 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 हम है ना सही और गलत का फैसला करने के लिए यूर ओनर अब मैं इस केस के सबसे एहम गवाह को पेश करने की इजाज़त चाहता हूं हाँ इजाज़त है चुमन चाशी आईए आपका नाम हमारा नाम चुमन है साहब हम और काशी के पिता बहुत गहरे दोस्त हुआ करते थे हुआ करते थे इसका क्या मतलब हो चुमन जी ठेक हम मतलब है साहब कि कासी के पिता को गुज्रे एक जमाना हो गया अरे का है जूट बोलते हो चाचा काशी काशी शांती रखो साइलेंस साइलेंस इंदा कोर्ट आप बोलिए वो दरसल सहर में प्लेग फैला था जिसमें कासी के पूरे परिवार की मौत हो गई थी बहुत देर कर दी इनमेंसे कोई भी नहीं बजा किल करते हैं जुट करते हैं चाहिए कासी के परिवार के मरने के बाद भी तसी को वो लोग दिखते थे इस बारे में हमने कभी कासी को कुछों नहीं बताया साहब जूट बोलते हैं जैंसे शोलें तुम भी बिके सर, सारे गवाँ होस्टाइल किये गए इसका फैसला कोट करेगी मिश्टर सिना आप बैठ जाएए गवाहूं के मद्दे नजर कोट ये आदेश देती है कि अगली सुन्वाई से पहले काशी की दिमागी हालत की जानत किराई जाए And for now, the court is adjourned आप आया हैं मैं पागल साबित करना है नहीं मैं तो ये साबित करने आया हूँ कि तुम बिल्कुल ठीक हो किसी की बातों में भरोसा नहीं होता साब लेकिन तुम्हें मेरी बातों पर भरोसा करना होगा क्योंकि तुम जानते हो इस कहला हो और कोई रास्ता नहीं है तुम्हारी बचने का हम पागल नहीं है साथ गरीब है और ये लोग हर गवा को खरीद के आम में पागल साबित करना चाहते हो जानता हूँ और इसलिए मैं तुम्हारी मुदद करने के ले आया हूँ बस मरे कुछ सवालों के जवाब दे दो सारा सच सामने आ जाएगा आप भी उनी के आदमी निखलेंगे मैं विकाओन नहीं काशी इस मैं चौब तो शूरू करें जी से हाँ तो बताईए डॉक्टर साहब क्या कहती है आपकी रिपोर्ट जैस साब मैंने काशी सेकले में बात की उसे कॉन्फिडेंस में लेकर लेकिन जो नतीजे मेरे सामने आए वो बेहत चौकाने वाले है अगर आपकी पर्मिशन हो तो मैं इससे कुछ सवाल पूछना चाहूंगा आ आ इजाज़त है थैंकिस सर अच्छा काशी मुझे एक बात बताओ घर में तुम्हारे लिए खाना कौन बनाता है हम खुदे ही बनाते हैं अपना खाना क्यों कि बुडिया की हाथ का खाना में जमता नहीं मिर्चा ही जोग देती है तो तुम्हारी बहन है खाना वो भी बना सकती है कॉलेज और ट्यूसन से उसे फुर्सदी नहीं मिलती तो तुम्हारे बाबा क्या करते हैं दिन भर हमको गरियाते रहते हैं क्यों क्या तुम्हारे बाबा अब शम्शान खाट में काम नहीं करते हैं बुड़ापे में बाबा से काम खरवाएंगे का गरीब है नालायक नहीं है अच्छा मुझे बात बताओ तुम्हारी बेहन से तुम्हारा रिष्टा कैसा है जानती हुआ हमारी लेकिन लेकिन हम उसे समालेव अपने आपको मुझे बात बताओ तुम्हारी बेहन तुम्हें राखी तो बानती होगी पहले बानती थी बाद में हम खुद ही बनवाना छोड़ दी है क्यों एक साल उससे राखी वे बड़ा जगड़ा हो गया मा कसम खाएगी राखी नहीं बनवाई ह और फिर हम कसम नहीं तोड़ पाएं कि आच अच्याक कि तुम जब घर आते हो कि तमवारे लें दर्वाजा कौन खूलता है खुला ही रहता है दर्वाजा है दोम के घर से कौन काले जाएगा मृत जब भी घर आते हो कभी भी तो तुम्हें पानी कौन ला कर देता है तुम्हारी बहन गंगा या फिर तुम्हारी माँ घर की महिला हो गया हाथ से पानी नहीं पीते हूं यह पॉइंट नोट किया जाए और और काशी के जिन्दगे में यह जो भी लोग हैं जैसे इसके माता-पिता इसकी बहन गंगा दरसल यह लोग है ही नहीं अरे चुप रहो भाई उनकी सुनने तो दो है नहीं मतलब सर मैंने काशी से अब तक जितने भी सवाल कि उससे इस नतीजे पर पहुंचा हों की काशी जिन लोगों को भी देखता है वो लोग इसकी जिन्दगी में कोई एक्टिब काम करते ही नहीं जैसे कि खाना यह खुद में एक किरदार इंबॉल्व होते हैं जैसे जगडा करना वहस करना काशी ने अपने इर्दगिर्द एक काल्पनिक दुनिया बना रखी काल्पनिक किरदार है जिसके साथ यह बड़ा हुआ और अब शायद भूड़ा भी हो जाएगा तो रसल जसाब ये काशी के हैलूसिने तो लगता है मनुची किचक नहीं है खुद एक मानसिक रोगी है अब जेक्टे नोरूल बैट जाहिए आप बैट जाहिए मिस्टर बलवन्त आप भी बैट जाहिए आप बोलिए पीस कंटीनियू यह सीरियस केस और इसकीजोफरेनिया है जिसे पैरनोइड साइकोसिस कहते ह इस दिजिस के एक्स्ट्रीम में इंसान इतना वाइलेंट हो जाता है कि अगर उसकी काल्पनिक दुनिया में कोई भी हस्तचेप हो तो वो किसी को कुछ भी कर सकता है पर शायद इसे लिए इसने अपिमन्यू के विचाहिए यह रॉनर अदालत को और कितने गवा चाहिए हो अब हैसला सुना दीजिए यह रॉनर यह एक साइको किलर है और इसकी सजा फासी है अभी तक यह सिद्ध नहीं हुआ है कि काशी ने ही अभी मन्यू का मरडर किया है अब जेक्शन ओवरूल कितने पैसे दिए बलवत में मैं विकाओ नहीं हूँ इस मैं जोग काशी तुम्ह है अपने बचाओ में कुछ कहना है हाँ हम नहीं मारा тепली धि dhat सब्सक् delete किया था इस बिशाथ करकिन हम से मैं को लगा कि हैने काव अभी मन्यू है लेकिन हमेरी वहट को तो बलवंत में वारा काशिभिया गंगा आय थी उस दिन बल्वंद साहब से मिलने उन्हों नहीं बुलाया था हम तो बाहरी खड़े थे अंदर से जोड़ जोड़ से चिखने चिलाने की आवाज आने लगी फिर हमने देखा कि बल्वंद साहम ने उसे बालकोनी से धक्का दे दिया फिर लास्थिक को बताईएगा नहीं कि हमने आपको यह बात बताई है नहीं तो बल्वंद हमको जिन्दा नहीं छोड़ेगा साला पहले मेरे बिटे को मारा अब मुझ पर इल्जाम लगा रहा है इल्जाम नहीं सच बता रहे है और जब तक तुमको मारेंगे नहीं नहीं सो पाएंगे और तू हमको मारेगा साला पाखल तेरी इतनी जुड़त अच्छा हुगा कि तेरी पहन नहीं है अगर होती तो उ 上 का έओни लाओни्ग! kilometers का düny का वो प्त्व कि बंबं बोले बोले काशी कि अरे क्या हुआ अरे आता हूं अरे नास्ता तो करते जाओं तो किधर जा रहे हैं अरे भीया काहे प्रसान हुआ परमिशन हो हमरे पास ठीक है हो गया काम कासी का बात है गुरू तेरे नाम पिच्चर के राधे लग रहे हो डिट्टो अच्चे वले आद्भी को पगला बना दिया तो का नहीं पुछोगे मा कैसी दिखती है मा इंका सवाल पूछ रहा हो यार बताऊ ना कैसी दिखती है मा मा बुढी है वो आगे के बाल पग गये है और गोरी गोरी है ठीके कहे है लेकिन उसके आगे के दूदात दी उन्टो देखे हो न अरे भाई उम्र के साथ दांट साथ छोड़ देते हैं देखे ओके नहीं कि बिल्कुल देखें यार मां के दाथ है रंडीला अरे भाई तुम अपने जिस बहन गंगा को इतने दिन से ढूंड रहा हो वो तो यह रही लो यह देखो और इसके चक्कर में तुमने मेरा क्या हाल कर दिया यार अरे जरूरे आपको कोई गलत फैमी हो रही है ये गंगा नहीं ये दिवीना है अरे नहीं भाई मुझे कोई गलत फैमी नहीं हुई है ये तुम्हारी बेहन गंगा ही है यही तु मेरे पास आई थी अपने और अभिमन्यू के शादी के अर्जी देने और उसने अपना नाम गंगा बताया था इतना खुश मैं कभी नहीं था सच मैं जिंदेगी में पहली बार हारने पर जश्न बना रहा हूं मैं तो सायर अगर हार के भी जीतने का अशास तो फिर पाटी तो बनती है ना देविना दीदी क्या सोच रही हो आओ ना लेट सेलिब्रेटा विक्ट्री यह लो जीर विक्ट्री यह दो कर दो जीर कर बना था जीर प्रविक्ट्री यह जीतकर भी हरा वह मैसुस होरा है पर क्यों दीदी काशी इद्ध आपको प्रूब आपको देखो देविना हमेशा युद्ध में मरने के लिए प्यादे कुई बेजा जाता है काशी प्यादा नहीं था तो दीडी आड यू लॉव विद इम तेविना यहीं मुश्किल से तुम्हें इस केस से बच्ची हो तुम्हारी जरा से भी लापरवाई हम सब को लेकर डुबेंगी इतनी नजदी कि मुझे किसी और से नहीं हुई है कब काशी से टाच्मेंट हो गया मुझे मुझे पता ही नहीं चला दीडी पर आप क्या करोगी काशी तो जिंदीकी भर के लिए जेल में बंद है ना मैं निकलवाऊंगी उसे उसका ट्रीट्मेंट वोर्ल के बेस डॉक्ट बताऊंगी वो मुझे माफ कर देगा काशी तुमसे कोई मिल ले आया है कैसे हो काशी हम कैसे वैसी वैसी पगलेट् तुम जानती थी ना I'm sorry काशी मैरी तुम्हें बचानी की हर कोशिश की प्यार करते थे तुमसे यह सिला दिया अच्छा खासा जी रहे थे हम जिन्दगी दबा कर दी हमारी का है का है मैं मैं बनारस एक मकसद से आई थी और मुझे तुम दिखे करें तुम्हें वह इंसान हो जो मुझे बनारस से रूब बरो करा सकते हो अच्छा आई यह अमारे बाबुजी है नहीं आज गाम धेर आगया थे मैं उसी दिन समझ गई थी कि तुम्हें क्या प्रॉब्लम है मैंने डिसाइड किया कि तुम मेरे मिशिन के लिए सही आग्मी है और एक मनोच चिकिटसकी तरह मैंने तुम्हारे दिमाग पर काबो किया मेंने देखा कि तुम कंगा से पहत प्यार करते हो तुम्हारे दिमाग का इस्तमाल किया और तुम्हारी जिंदगी की सबसे कीमती चीज तुमसे चेंग डी शुती जिसे मैंने गंगा की सहीली कहके तुमसे मिलवाया था वो दरसल मेरी बेहन पर दीदी, मुझे क्या करना होगा? तुम्हें बस गंगा की दोस्त बन कर एक कहानी सुनानी हो जो मैं तुम्हें बोलू और उसने तुम्हें गंगा और अभी मन्यू की एक नकली प्रेम कहानी सुनाई जिसे तुम मान गए मैं जान बुझ कर लखन हो गए और तुम्हें कोट पेजा जी माडम जी का शादी की अर्जी देनी थी लड़के का नान क्या है? अभी मन्यू पांडी और आपका? गंगा चौधरी गंगा चौधरी तुम्हारे यकीन को और पक्का करने के लिए बलवंत के घर के बाहर हम दोनों के उपर कुलिवान चलवाएं और मैं रंगीला से भी मिले गई थी देखो रंगीला काशी की तब ये दिनो दिन बिगड़ती जा रही है उसे ऐसा लगनी लगा है कि गंगा गायब हो गई है हमें उसे संभालना होगा नहीं तो इस बीमारी में अकसर ऐसा होता है कि इंसान जानलिवा हो जाता है इसलिए शायद काशी ने बबीना और उसके दोस्तों को बहुत मारा अरे बबले तो ऐसे में हम लोग को का करना होगा मैडम जी जैसा मैं कह रही हूँ तुम और तुम्हारे दोस्त वैसा ही करो नहीं तो काशी बहुत बड़ी मुसीपत में फस जाएगा मैं हर पल डॉक्टर से सला कर रही हूँ मैडम जी आप जैसा कहिएगा हम लोग करेंगे और वो जो गंगा की लास्मली थी वो वो ते रहते हैं यह का है मुझे एक लावारेस लास चाहिए लड़की की लावारेस लास कहें तुम्हें उस लाश को वही कपड़े पहनाने जो मैं तुम्हें दूंगी और उसे किसी गुमनाम जगह पर छोड़ देना है मैडम काम बड़ा है पैसा भी ज्यादा लगेगा यह तस हजार है बाखी के काम होने के बाद और हां मैं कपड़े बिजवा दोंगी मैं जो कपड़े गंगा के लिए लाई थी वो मैंने बबीना को दे दिये चुमन चाचा पबीना और उसके दोस्त सब सच कह रहे थे काशी एक भूले भाले इंसान को कातिल बना दिया तूंगे आखिर क्यों बदला मुझे बदला लेना था कैसा बदला बदला मेरे पिता का बिजनिस पार्टनर था मैं कुछ आठ साल की रही होंगी सारी प्रोपर्टी हर अपने के लिए उसने मेरे पिता और मेरे भाई को ही मार दिया छोड़ दीजिया मैं छोड़ दीजिया मैं छोड़ दीजियर करता आई मतलब वो जो कार्ड बोला था, वो भी जूट था हाँ काशी, जैसा मैंने कहा, उच मैंने तुम्हें वही बताया इत्ते फाक देखो, बलवन्त और अभिमन्यों की मौत वैसे ही हुई जैसे मेरे भाई और पापा की हुई थी कोट में जब बलवन्त से तुम्हारी बहस हो रही थी, तब मैंने अच्छा किया तुम्हें, काशी हमने साला तुमसे मौभबत किया और तुमने हमारे भरोसा कही खून कर दिया मौभबत से दुनिया का भरोसा उठ जाएगा मैडम नहीं काशी, मैं तुम्हें प्यार करती हूँ, मैं तुम्हें कुछ नहीं होने दोती मैं तुमसे तब भी मौबद करती थी और और अब भी करती हूँ एक और छूट नहीं चाहिए ऐसा प्यार अब केसे वरवाना चाहती हूँ कर्शी मैं च्वटने वोड़े कर्शी तुम्हें क्या लगता है को तुम्हारे घडियाली आसू उमको पिगला दे हैं अंकरो यह नाकर नहीं जिन्दगी वर लाज चलाते रहे लोग रोते थे, हमें फर्क नी पढ़ा लेकिन तुम्हारे रोने से में फर्कर पढ़ता है जानती हो क्यूँ क्यूकि हम तुभे प्यार कर ते हैं हम सुरी कर देख लेख 70 day हम तुभे बहुत प्यार कर दे और हम जानते कि तुम भी हमें प्यार करती हो जिंदगी हम दोनों के साथ ऐसा खेल खेलेगी हम सोचे नहीं थे बाब, बाबा, गंगा सब छील लिया तुम्या लेकिन फिर भी हम तुम्हारे साथ रहना चाहते महादेव किसम तुम्हारे साथ चीना चाहते है लेकिन महादेव को ये मनजुद नहीं महादेव का लिखा कोई टाल नहीं सकता कॉज टाल नहीं सकता कुर्वान लुई लिश्ता! कुर्वान लिश्ता! कुर्वान लिश्ता! पताने ये च्या पर चाह लेता है, जब दे कुछ अमच पिसता लेता है माँ से पूछना खाने में किती दे रहे हैं, और सुनो, गंगा को वादा किया है, कल ले जाना होगा उसे, और सुनो, बाबा को कहना आमें पर हिसान ना करे अब, हम बहुत थके होगा है मेरा थोड़ा दावाद होगी थोड़ा इस तर्शाओ के साथ, तो गल बाजार जा रहे है ना, गुन्गा के साथ, तो उस वक्त भोभी ले लेंगे, जितना ची है, उतना ले-ले ला थीक है तर्शी एक चुट की रोजाना तुम हसी दे जाना मठी भर कुछ सांसें पास में रख जाना बिन शर्त जो बांधे हमको वो रिष्टा तुम ले आना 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 इस दिन तुम कुछ खाब न भेजो नीद मेरी चिड़ जाती है जब भी तुम सांसें बेजते हो उमर मेरी बढ़ जाती है तुम तक जो पहुचा दे मुझे को रिष्टा तुम अऴंच आना दो जो रिष्टा थिए आना विष्टा पहुचा तुम ले एंग भाम दो रिष्टा पहुचा तुम ले मिए